जय जिनेंद्र अपने मंगला चरण करियाने समय सारनों साध्याय खरू करिये समय सार बगवान कुंदकुंदा चारे रतीत समय सार तथा बगवान अम्रुच चंद्रा चारे रतीत आत्म ख्याती एनों सज्द्याय करिये छिए एमां आपने करता करमधिकार पुरो करें छे अने एनूं आपने रिवीजन करी रहा छिए करता कर्मधिकार मा जे वात आवी शे येनू तात पर्यो अने एमाती जे किटलिक शिद्धान्त नी वात छे येने समझवा माटे आपने आ रिवीदन करी रहाची करता कर्मधीकारनू आ ज्यात्मिक तात्पर्यों अने शिद्धान्तो एनी आपने मुख्यता राकी रिवीदन करिये छी आपने फिटलूक रिवीदन करिये आगल रिवीदन आपने करिये के राग ने द्वेश अने सुख आदी के दुख जे अवस्ता चे ए पुद्गल कर्मनों स्वाद चे अने ए पुद्गल कर्म थी जुदो न थी इखरेकर तो इस स्वाद चे ए पुद्गल कर्मनों चे जे अवस्ता थाए चे राग द्वेश रादी रुपे इस स्वाद ने पुद्गल कर्मनों पयो ने पुद्गल कर्म थी अभिन्न चे अने ए आत्माती जुदो चे आत्माती एभिन्न चे चता पन अग्नानने लिदे अग्नानने लिदे एटले के आत्माने भेदग्नान न थी औने येम भेदग्नान नहीं होवा थी शेनी वच्चे भेदग्नान नहीं होवा थी ओते स्वक ओन छे औने विजु जुदू सूचे येम येने भेदग्नान नहीं होवा थी एम जाने छे कि आ स्वाद मारो छे किमके जारे एने जाने छे त्यारे एनों उप्योग छे स्वच छे अन्य उप्योग स्वच छे तो ए स्वच उप्योग मां जे प्रतिभिम्बित थाए छे एने पोता नू माने छे अरीशो होए, अरीशानी सामे मोर होए अरीशानी स्वच्चता एटली बदी होए कि जाने के एम लाग एक अरीशामा मोर छे मोर अरीशामा नसी, मोर अरीशानी बाहर छे पड़ अरीशानी स्वच्चता ने लिदे अरिकामा पड़तू मोरनू प्रतिभिम्ब जाने के एमेज लागे के मोर अरिकामा अंदर छे एमा पड़ने बास्ता है एवु लागे एवी रिते एक नाननो उप्योग एवु स्वच्छ छे के एमा जे प्रतिभिम्बित थाए छे ए प्रतिभिम्बने अग्नानी एम माने के ए पोतानी अंदर छे खरिखर तो ए ग्नेय छे ए रागविश्च ना भाव ए पुद्गल्नी अवस्ता छे एके जीवनी अवस्तान थी पन अग्नानी एम माने छे के ए हुँ छे ए रूपे ए परिणमी रहो छे एम एने लागे छे के हुँ रागी छे हुँ द्वेश्ची छे हुँ कुरोधी छे ए रिते अग्नानी रागविश्च नो करता थाए छे एकले बेद गणान नहीं होवाने कार्ने बेद गणान के हुँ रहो जोईतो होतु के हुँ गणान करनारो जुदो छु और अज ये देखाई रहों चेजे और अनु गणान थे रहों चे लिध廿वींब छे जुदू छे ङे प्रतिबिम्बित थाए छे एनी स्वच्ताने कारणे प्रतिबिम्बित थाए छे एकले ग्नाननों उप्योगे वो स्वच्छ छे एकले एमा प्रतिबिम्बित थाए छे प्रतिबिम्बित थाए छे ए वस्तु जुदी छे ए मारा मा न थी मारा ग्नान मा जे जे देखाए छे एकी मारी अंदर न थी ग्नाननों तो सभाव छे के एक नई मात्र ने जाने एक ग्नाननों एवो सभाव छे अने एमा देखाए तो बले ने देखाएं पण एनी साथे एक रूपता करवानी जरूर न थी जो एक रूपता करशे तो मित्यात वत थाशे जे एना मा न थी एनी साथे एक रूपता करवाने कारणे मित्यात वत थाशे अने एने रखडवानू थाशे ये मात्र है एने जघ्न छे तें जानवानुँ छे पर आने भेद ग्नान न थी उतिक ग्नान सभावी छे और ग्नान चे ए नूँ छे ग्नान रूपे ए छे पनकि से वन देला अमा गनान मां प्रतिविम्भित्थ आएगे सुर्ण Ultra-वाल्या दौरा व्वाद से और प्रतिवर्जा. यह कि पुस्वयूफ, यह सिर्डिया कि आपकर बंपल पती आक्ष हमा More अदि जूरारे नेवन दांधाया, दौर रून से सम्झेर हैं इना अग्नान अवस्ता मा अग्नानी राग द्वेश करता थाए पने जारे गनान था है त्यारे आही रागाधी अवस्ता ने पूताथि चाने आने एम थाए एक़े पची करता था तो नती मत्रिया जान वापलों रहे जाये आज ये देखाई रुः छे ग्नान नी परिएयं मा देखाई रुः छे ओं ग्नान करबावालों पोल धुल मोच दैजो फूं पूं अगे मिधी अजय राग 웅ी जानाट फुल माने चीन चे तारा निल फटफ ल suspected आच्ख ers लुक जिए परिणाम थाये छे ए परिणाम तो पर्यायनी अपेक्स आये जुई येतु चैत्यन्य ना परिणाम छे ए चैत्यन्य नो विकार छे चैत्यन्य ना विकारी परिणाम छे चैत्यन्य नो विकार एकले चैत्यन्य परिणाम मा ये विकार छे अनि इवा इविकार सहित चैत्यन्य परिणा एनो इअग्णा नवस्तामा ब्रांती थी करता थायेचे खरे-खरे करता न थी पन अग्णानी इवा राग क्रूद द्वेश्वगेरेना भावे इवा भावनों करता थायेचे इटले इविकार सहित ना चैत्यन्य परिणाम छे अनि इवा अग्णान रूप बाव छे जेनो इवा करता थायेचे इटले के अग्णान रूप बाव छे ए अग्णान अवस्तामा अग्णान इनो कार्य चे कर्म चे अनि इनो इवा अग्णानी करता थायेचे पन जारे इने ग्णान थाये त्यारे पछी इवा भावनो इवा करता थातो न थी अग्नान रुप बावता एनो करता पची थतो नती। नानती येवा करता पणानो नास थाए। राग विश्णो करता थतो तो ये जारे एन अग्नान थाए एकले पची येवू करता पढ़ेतू नती। जे निश्चय थी स्वा और परने जाने छे तुने परनू करतो चोडे छे। शोने पर्ती जुधो जाने छे ये त पोताना अग्नान नी परियाए में जे जानाए छे ते मात्रक ने छे यह में बराबर छे तो पच्छी जेकंए पर चे इस बजा ने पोता Tी बिन जुदु जाने चे पच्छी इने परमू करतू तो रहतू नथी एटले एम ए पर्नु करतु तो छोड़े छे, ज्णानी थाये छे, यारे पर्नु औने स्वनु बन्नेनु जुदु जुदु एटले प्रुथक प्रुथक अनुभवन थाये छे, प्रुथक प्रुथक अनुभवन थावा थी, पर्ने औने स्वने जुदा जुदा पणे जाने छे, बिन्न पणे जाने छे, अनि एम जारे जाने त्यारे ये रागादी भावनों करता थातो नथी, स्वपर्नो भीद जाने ते करता नथी, पर गनाता चे, स्वपर्नो भीद जाने छे, ये गनाता चे, ये करता थातो नथी, पर द्रव्यो आ गटपट आदी अत्वा तो आपने त्यारे वर्तमान मां कई ये तो के आ घर्व कार कपड़ा कॉम्प्यूटर फर्नीचर ये बदु शरीर नो पर्म ये बदा ने आत्मा करे एम व्येवारी लोको नो व्येवार छे ये मानिता एमनी कोटी छे व्येवार थी एवी एमनी माननी आचे की बदा कार्यों जीव करे छे आत्मा ए बदा कार्यों करे छे કંપીટર ચલાવે છે જોબ કરે છે બધું જે કાઈંક બારમાં કરે છે ર સોઈ કરે કર કર ત સે થ ગે तो ये अस्त्य छे सामाटे अस्त्य छे किमके व्याप व्यापक भाव विना करता कर्म पणु पणु होए निय। व्याप व्यापक भाव एटले जे एमा व्यापे त्याज एनू करता पणु होए आपने ए वाद पनली दी कि परिणामी द्रव्य औने परिणाम ए जुदा होए नी परिणाम छे ए घडा रूप अवस्ता थाई छे तो ए घडा रूप अवस्ता जेमा थी थाई छे ए माटी ए परिणामी द्रव्य छे अने ए परिणामी द्रव्य थी गड़ो जे परिणाम छे ए जुदू द्रव्य नथी परिणाम और परिणामी एक माज होए माटी छे ए व्यापक छे औने ए गडामा माटी जव्यापी रही छे गडामा माटी व्यापी रही छे बीजू कोई व्यापतू नथी एटले जे द्रव्य छे एज एमा व्यापे, ए द्रव्य ज एमा ए परिणाम मा पण व्यापे, परिणामी द्रव्य परिणाम मा व्यापे, एम व्याप व्यापक भाव होए, तो ए परिणामी द्रव्य करता छे, अने जे परिणामा आयू घडो बन्यो, ए एनू कार्य छे, ए अने जो एवा व्यापक बावविना करता पणू मानवा मा आवे तो पिछी द्रव्यना नास नो प्रसंगा आवे धारो कि आपने एम मानी लईए का जीव छे ए पुद्गल नी परियायनों करता थाए छे तो जे पुद्गल छे जेनू काम करवा माटे यहा जीव द्रव्य जाये छे प्या ए जीवे पुद्गल द्रव्य मा एने व्यापक बू पड़े एमा व्यापे तो एनू कार्य करे तो एनू कार्य करे अने एनू करता थाए पड़ एम करवा जता एने पोतानू अस्तित्व गुमाववू पड़े एटले कि द्रव्यनो नास थाए जीव द्रव्यनो नास थाए पण एम तो बंदू न थी। ऐeliaती थायी चे के बिजा द्रव्या नी अंदर गई बने ने। जे द्रव्यचे इपोते पोतानी अंदर कार्य करे। पण बिजा द्रव्य नी अंदर कार्य करी सके ने। त्याहां ये व्यापवी शक्तु नती व्याप व्यापकिप भावना अभाव ती एंगे विजा द्रव्य हाथे ये नों करता कर्म पस्तबंध हो। ये नयम्त करता कर्म पन्तु पनू ऊब्यात पुछ। कि मा ही हमके दारोंके जीवने आपणे इडिते करता मानी आने सामे झिया निमिट छे तो यह करता था turn येने एवु करता पणू थाए एटले एतो सक्के न थी जो एवु करता पणू हो एतो सर्व वस्ताओं मा करता पणू रेवानो प्रसंद आवे तेथी जीव नहीं पन जीवना योगने उप्योग निमित पने पर द्रव्यस्वरुप कर्मना करता छे जीव ना थी पन जीवना उप्योग छे ए निमित पने अप्र तो निमित भावनी बात करवी छे जीवना निमित जीवनूने इपन जीवना उप्योगने योग ए ज निमित पने पर द्रव्यस्वरुप कर्मना करता छे द्रव्य द्रश्टी सी कोई द्रव्य अन्य कोई द्रव्य नू करता न थी केमके द्रव्य सुरुद्ध छे प्रिकाल सुरुद्ध रहे छे एटले ए बिजा द्रव्य मा व्यापे नहीं अने यहनू कार्य करे नहीं परन्तु पर्याई द्रश्टी थी कोई द्रव्य नो पर्याई, कोई वक्ते, कोई बिजा अन्य द्रव्य ना पर्याईने निमित थाये से, एक द्रव्य नो पर्याई से, एक कोई वक्ते बिजा अन्य द्रव्य ना पर्याईने निमित थाये से, जो निमित खरेखर कहीं करतू न थी, पर निमित नेमितिक सबंद होए, तो आर इते निमित नेमितिक सबंद होए, एटले एक द्रव्यनी परियाये बिजा द्रव्यनी परियाये ने निमित थाए, पर ए बन्ने वच्चे करता कर्म पणानों सबंद थाए, ने, एटले आ आप एक शाए एक द्रव्यना परि निमित करता तो यहने माटे निमित थाए यहम निमित करता केवाई पन ए वकते खरे खरतो यह सु थाएचे निमित करता थाए जीवने माटे आपने विचार करिये तो यह योगने उपयोग जे छे ए इवा परद्रवेन परियाए बदलाए छे तो यहमा निमित करता थाए छे जेमके कार्मन रजकनो बोते कर्मरूपे बंदाए छे तो यहमा खरे खरतो जीवना विकारी भाव आपने कईये छे एव निमित थाए छे परण जीव नति थातो यह जीवना विकारी भाव यह जीक आया तो यह वक्ते पन खरे खरतो यहनों यह योग पयोग छे एज एमा निमित पणे वरते छे एटले आरीते विचार करता पर्मार्थे द्रव्य पोते पोता नाज परिणामनू करता छे। द्रव्य द्रश्टी थी जोई ए तो द्रव्य बिजा कोई द्रव्यनू करता नती। पर्मार्थे परिणाम नती। अन्य परिणाम नूं अन्य ना परिणाम नूं भीजा परिणाम जे भीजा ना थाया तेनूं एक कोई त्रीजुद्रग करता थतू नथी अवे ग्नानी नी बात लईए तो ग्नानी कोने कहवा है आपने पहला बात लिदिने कि अग्नानी छे ते रागद्वेश ना भावे परिणामन करे छे तो एना रागद्वेश छे ए जड कर्म मा निमित कारण थाये छे जड कर्म बंधाये छे एमा कार्मन रजकन चे ते जड चे अने एनों बंधावानों अने चुठकण पडवानों से भाव मा छे ए टली कर्म रूपे बंधाये छे त्यार। ए अग्नान अवस्तामा ए जीवना रागवेश्णा भाव छे एनू निमित कार्ण बने चे वात आपने लिदी अनि बीजी वात आपने ए पन त्यार समझा के एने ग्नान थाय त्यार पछी थी एने ए रागवेश्ण चे आसरो छे एनू करता पणू रहतू नती एकले जीव एनो करता थतो नती अग्नान अवस्तामा जीव पोते रागवेश्णा करता थाय चे अने एना ए रागवेश्ण चे ते जड कर्म बंदावामा निमित कार्ण चे पर ग्नान थाय पछी ए रागवेश्णा करता थतो नती तो पछी ग्नानी कोण चे के वी रिते चे अने ग्न जनानी से नो करता अचे, तो एमा जनानी खरय खरतो जनान नोज करता अचे, जनान नोज करता अचे पूत्य जनान 20 स्वामी चे जीवा गोणो चे प्रमाण उैल स्वाव चे इक ग्नान स्वाव अग्नान स्वाव नो तो पची ये ग्नानावर्ण आदिक जे कर्म चे यहनू सुँचे, तो के ग्नानावर्ण आदिक जे कर्म चे ग्नानावर्णी होय, दर्शनावर्णी होय, मोह नी होय, के अंत्राय होय, चार घाती कर्म होय, चार अगाती कर्म होय, आयुष, नाम, गोत्र, अने वेद निया, आ अने एमा ए बंधाय चे कर्म रूपे एक कर्मनी प्रकृती रूपे बंधाय चे तो ए स्वयम ए पुद्गल द्रव्य परिणामे चे औने ए रिते कर्म रूप अवस्ताने प्राप्त करे चे एटले जे ग्णानावर्णा अधिक पुद्गल द्रव्य ना परिणाम चे तेमने आत्मा कर्तो नती औने मात्र जाने चे ते साचा आर्थमा ग्णानी चे ग्णानी पोताना ग्णानमा व्यापे चे ग्णानी एना ग्णानमा जे परिणाम देखाये चे उद्गल ना परिणाम देखाये चे ए रूपे थतो नती एनी साथे एकत्व करतो नती अने ये समझे छे के ए तुद्गल ना परिणाम जे ग्नान मा देखाये छे एनी इसना थे मारे एकत्व नती न एमा मारे व्याप्वा पड़ो नती एमा हुँ व्याप्वी शकू ने इतों मात्र एमा प्रतिविम्बित थाये छे इतले आ वात ग्नानी बराबर समझे छे जाने छे ए भेद ग्नान करी सके छे के आ मारा ग्नानी परियाए छे जे मा ए बदू मने देखाये छे इतले जे देखाये छे एना मां हुँ थाई सकू नहीं एना मां हुँ व्यापी सकू नहीं ए वात ग्नानी बराबर जाने छे पर अ एकस पोतााना ग्नान सुपहावनोज करता थाचे इस जाने छे इस जानवावा वकते हैं? पर आप पुदगल कर्म जज़कर्म चे पुदगल नई परियाये için थाइरी है अन्हें प्रण पहायक चा अंताय को स स्था देखनेक केके हैं। यहने कही shakkyye. कि जणानी ने जारे यनून प्राइचे तो धसे निमित होए निमित होके तो भले रहू? निमित कही करतू ना? जणानी यहने जाने छोपित्यारे कमे ए जट कर्मना उध जढान मा निमित होए पंग 这ी ए जढान न परियाई ना करता छे पिला जड कर्मना उदय आवया एनी परियाईनों ये करता नती जड कर्मना उदय एने ग्नानमा देखाये छे तो एनी ए ग्नान नी परियाई जे थाई ए ग्नान एनो ग्नानी करता थाए नहीं के पिला जड कर्मना उदय आवया छे एनो ग्नानी करता थाए एम नती, जड कर्म ना उदय एने एना ग्नान मा देखाए छे, त्यारे पन ए ग्नानी पोते ग्नान नोज करता छे, अने जड कर्म जे छे, जड कर्म ना उदय आव्या छे, इवा उदय ए पूता थी जुदा छे, बिन छे, एम एने बराबर जाने छे, हाँ M केवा एके एवा जड कर्मना उदे छे तो ए एना ग्नानमा निमित छे इटले ए रिते ग्नानावनने ये कर्म माटे आपने समझा ए रिते दर्षनावनने कर्म माटे पना आपने M समझे बद्धा कर्मनावनने माटे आपने M समझे तो ए रिते बद्धा कर्म माटे M छे कि एक कर्मना उदे छे औने एक कर्मना उदे ने जानवा वालो ग्नानी छे पण इक कर्मना उदे ने करवा वालो नती ये बदाद ने जाने छे इटले कर्मनी बधी प्रक्तिती ना उदे ने ग्णानी मात्र जाने छे करतो नती एज प्रमाने मोह ने राग ने द्वेश ने क्रोध मान माया लोब ने नो कर्म मन वचन काया और बदी इंद्रियोन उविचार करिये तो एपन स्त्रोत चक्षू ग्राण रशन ने स्पर्शन एबधाने पन एज जाने छे ये बदाने एज जाने छे जाने छे एडले ग्णानी नू व्यापवू ग्णान मा छे एनू व्यापवू कई इंद्रियो मा छे नो कर्म मा छे क्रोध मान माया में छे एम नती कि कोई कर्मना उदे आया छे एमा एनू व्यापवू नती नानी नू व्यापवू ग्णान मा अग्नान ने कारणे गमेते मान्यता करे यह साचु थतू नथी इटले ग्नानी नू व्याप्वू ग्नान मा चे परपदार्थो नी परियायमा ग्नानी नू व्याप्वू थतू नथी अग्नानी परणा अने पौताना एक पणाना अध्यास्ती पूताना विग्नान गन रूप स्वभावने बुली गयो छे एटले पोताना गनान स्वभावने बुलवाने लिदे इवा अंतरमाती उठता इवा गनानना स्वाधने छोड़ी ने इअगनान रूप थाएशे एकले स्वभ के अशुभ भावने करेशे ओते पोताना स्वभाव थी च्यूत थाईने ए पोताना गनान स्वभाव अने एमाती आवता गनानना स्वाधने छोड़ी ने इअगनान रूप स्वभ के अशुभ भावने करेशे ए वक्ते जे भावने करे छे ए भावमा तन्मय पणे छे ए भावने अनुबवनार बोगता पण थाये छे जे भाव अग्नानी ना छे ओते पोताना सभाव थी जुदो पड़ी च्यूत थे अने जे वाव भावे परिणे में छे तो एवाव भावनों अग्नानी करता छे अने एनुबवनार पण छे पुद्गल कर्मनों उदे एनी वात आपने जला समझी है कि पुद्गल कर्मनों उदे थता ग्नानी तेने जाने छे एटले कि ग्नाननों जे ये तो करता रहे छे मात्र जानवा वाळो छे अने अग्नानी कर्मना उदे ना निमित्ते पोताना अग्नान रूप सुभासुभ भावनों करता थाये छे अग्नानी पन ये पुद्गल कर्म नों उदय थाये चे तो एनों करता नती थतो अग्नानी तो एने जाने चे वाद तो आपने समझा आपने अग्नानी निवाद ने पन आपने साथे लिदी कि ये पोते पोता ना स्वभाव भाव ने जानतो नती पर साथेनी एक रुपता छे एक पणानो अध्यास छे एक पणाना अध्यास ने लिदे पूताना विग्नान गन स्वाधने छोडी ने अग्नान रुपे प्रिणे में छे तो सुबासुब भाव ने करे छे ने एवा भावनो करता आये छे ए वातने अव्या पुद्गल कर्मना उधे साथे आपने सम जीये छिये कै एवो अग्नानी एक पुद्गल कर्मनों उधे आवे छे ए उधे नो करता नती थक तो से पने एवाक tea कर्मना उधे नुद्हेश ने निमित पामीने ए पूताना अग्नान रुप retrouve सुबासुब ना थी कोई इप उद्गल करमना ते येना उदेना तो खरता थता नell सूर पर numुद्ट मय नाव दूं ओंध्ग्नान कर दाए। मिलम नुद्डा सब्सक्राइए ये जिपसप्र बूरॉआये है कोई छे ए Cambés C craw... आई व ca mai लेख और लोस्त ना बहुननों करता चे या च्रुल आगे मोँर्ताना लोस्त तो पर वानि पूलती पर झारिक की पर बहुनें करता तो छे दिने अवे आमा सिद्धांत नी वात ने थोड़ी गवदारे समझीए तो एक वात एपन आवी छे के जे द्रव्य सभाव छे जे द्रव्य सभाव छे एने कोई पल्टावी सके नहीं ते वो सभाव छे एवो जरे द्रव्य नो सोना रुपे छे एनो सभाव चे एना गुनोंने कारणे से एने आपने बदली सके नहीं माटी नो सभाव छे एमाटी रुपे ज हो ए वो सभाव छे एने की बदली सका है नहीं जीवनों जे वो सभाव छे चेतन सभाव छे तो चेतन रहे एकले जे द्रव्यनों सभाव छे एने तो कोई पल्टावी सकतू नथी एमा जे गुणों छे एमा फेरफार करी सकातो नथी एटले द्रव्य अने गुण मा फेरफार थाए ने पीजी लिते कईए तो द्रव्य अने गुण मा संक्रमन थाई ने बदलाव थाईने ए द्रव्य कोई अन्यत द्रव्य रुपे क्या अन्य गुण रुपे थाई नई इटले चैत्यने स्वरुपे छे एवा वा स्वरुपे रे अन्य यह बीजा जड़ स्वरुपे थाई नी जड़चे एपण जेवा गूणों चे एवा गूणों ना सवरुपेज रहेट छे। वेध RS 2 माती कोई चेतन चेक्ट अचेक पन द्रव्यहोए एक। गूणों मां बदलावे नी द्रव्यमां बदलावे नी स्वरुप चे। एवा स्वरूपने कारणे पोताना निजरस्थी ए अनादी थी जेवो सभाव चे पोतानों एवा सभाव बावेज वर्ते चे इटले चैत्यने स्वरूप द्रव्यमा बन्ने प्रकारना द्रव्यमा अने गुणों मा निजरस्ती ए अनादी थी पोते वर्ते चे पोताना निजरस्ती जे पोते एवा द्रव्य गुण रुपे चे एवो जे स्वभाव चे वस्तुनों तेना गुणों प्रमाणे फबाव छे ती तेनी मर्यादा छे मर्यादा है अपेक्स आये छे कि जीव छे ती चीतन भावे परिणमे ए वात बराबर छे पने जड़ भावे परिणमी सके नी एने मरियादा छे जड़ भावे नव परिणम रूप मरियादा छे जेतन द्रव्य छे जीव इचेतन भावे परिणमे पन जड़ भावे नव परिणमे सके इटली एने मरियादा छे एटले के कोई पन द्रव्य चे ए पोते पोता ना द्रव्य गुण प्रमाणे परिणमी सके पन बीजा ना द्रव्य गुण ना भावे न परिणमी सके एवी दरेक न मरियादा चे भगवान आत्मा मा अनंत गुण चे वात बराबर चे पिए छताएं कि जड़ भावे ना परिणिमी सके एवी यह मर्यादा चे अन्य जड़ चे एमा पण अनंत गुण चे पण ए चेतन भावे ना परिणिमी सके एवी मर्यादा चे एटले एनो अर्थ एछे कि एमा फेरफार कई अपैकस आए द्रव्या निए अपैकस आए कि गुनने अपैकस आए एटले कि द्रव्यांतर कि घुनांतर रुपे संक्रमण थाए तंक्रमन था, ये बदलाव था, ये द्रव्यांतर flatsने इंदर फिर्फार के द्रव्यांतर के जुञांतर रूपे संक्रमन था एनो या थी थे हो कई पन्य वस्तुने ते ना सभाव थी, जुदा अन्य flipped परिणिमावी सकाए नही बहुँ मोटी वाद छे, कोई पन वस्तुने एना सभावती, जुदा अन्य बावे परिणमावी सकाई नहीं इटले ए रिते जोई एतो आत्मा छे ए जड़ बावे थाई नी औने पुद्गल कर्मनों ए करता थाई सके ज नहीं इटले एवुँ आत्मा ने पुद्गल कर्मनों आ करता पनों सिद्ध थाई से उपचार थी आत्मा ने पुद्गल कर्मनों करता अग्नानी माने से ये ने एक कर्म बांधे से आपने कईये से ये उपचार थी कईये से जीवने कर्म बंदाये से आम कईये से नहीं अगना नवस्ता माँ जे निमित-नइमितिक भाव मा एने पुदगल कर्मनों करता केवो तो उप्चार है एक राजा is युद्ः करि last month युद्ः करिवा युद्ः करना यु essere ऊसरी पिम्सारीयह 57 मं नोम्हर期 सब्सक्राइब श्तरानेनामाज इसमा ॡ राजा्त करें ? राजा जीत हो आ यहां ओबामा यहां बैठो हो और त्या आफगानिस्तान मा कहीं करे तो ओबामा आए आम करिए ओबामा क्या करवा देओ पने यह नी सेना आए करिव गुझा यह उपचार करवामा आवता हो अशे इतले ए रिते इवा उपचार थी आत्मा ने जीवने केम के व्याप व्यापक बावविना करता कर्म पणू केवू यह वात बंतिज नतीरले यह उपचार छे व्याप व्यापक बावविना करता कर्म पणू केवू यह तो उपचार जो होए विजु सुव होए इटले पची पुद्गल कर्म जे छे एनों करता पुद्गल द्रव्यच छे पुद्गल कर्मनों करता पुद्गल द्रव्यच छे एमा थोड़ी कवात अपने समझवानी छे आपने जड़ कर्म छे ना सबंदी ना करता पणा माटे वदू आपने स्पष्टानी जरू छे के पुद्गल कर्मनों करता पुद्गल द्रव्यत छे अने एना जे विशेशों जो कई ये तो ए मिध्यात्व और विर्ति कसा ये योग जेने आपने प्रत्य कहिए ची प्रत्य कहो के आफ्रवों कहों आ चार प्रत्य हो छे इसामाने प्रत्य हो छे ए बंदना कारण छे मिध्यात्व और विर्ति कसा ये योग ए खरेकर पुद्गल कर्म पुद्गल द्रव्यत छे एना ए विशेशों छे अने ए चार इबंदना सामाने कारण छे बंदना सामाने हेतु छे अने ए करता छे पुद्गल कर्म बंदाए छे तो एना करता ए छे कोण छे मिध्यात्व और विर्ति कसा ये योग ए बंदना सामाने हेतु छे कारण छे इतले ए रिते चार करता छे अने एमा जो भेद पाड़ी ए और भेद पाड़ी ने जो ये तो एमा तेर गुंस्थान को छे ए आवी जाए छे मिध्यात्व ती मांडी ने सयोग केवडी सुधी ना तेर गुंस्थानों ए करता छे ए तेर गुंस्थानों छे ए भेद पाड़ी ने केता केव एकले विश्यस पने कई ये तो अने सामाने पने कई ये तो चार छे मिध्यात्व अविर्थी कसायने योग अने भेद पाड़ी ने कही है तो मित्यात्वती सयोग केवडी सुधी ना तेर गुंस्तानों छे ए करता छे कोना करता छे पुद्गल कर्मना आ तेर घुनस्थानों पुदगल कर्मना विपाक ना प्रकारों से अचेतन से अनि तेवोज व्याप व्यापक बावे पुदगल कर्मने करे जें इतली एरितेस शास्त्रमा प्रतियोंने बंदना करता केवामा आवया से चार प्रत्यों इस्नामाने प्रत्यों छे औने तेर विश्यस प्रत्यों छे येना भेद छे जीवने औने प्रत्यों ने सुसबन छे ये जीवना छे के नहीं जीवने औने प्रत्यों ने एक पणू नती तर्क थी ये सिद्ध करवामा आविशे, तर्क द्वारा टिकामा ये समझावामा आविशे, कि जीवने अने प्रत्यों ने एक पणुन थी ये मिध्यात्व आदी जे आस्रों कया, ये जड सभाव छे अने जीव चेतन सभाव छे इतले ये एक पणुन होई ने, जो जड अने चेतन एक थाई जाए, तो पची बिन्द द्रव्यनों लोब थाई जाए, अने मोटो दोस आवे इती यहने एक पणू होई ने इतले आस्रव ने आत्मा ने एक पणू न थी आजे प्रत्ते ओ इतले आस्रव ने चार प्रकार ना सामान्या अतने भेद पाड़ी ने कई यह तो तेर प्रकार यह एने औने आत्मा ने एक पणू न थी यह आत्मा थी जुदा छे जो फरीतियावात ने समझेए, नव तत्व नो विचार करीने समझेए, तो नव तत्व नी इनद तत्व किटला छे? नौ छे नौ ज रहे छे यहमाँ जीव छे और आसरो छे तो जीव ने आसरो ने बेगा टारी दिये और एक रूप मानिये तो पछी तत्व कितला थे जाए आठ थे जाए तो नौ तत्व रहे नी जीव तत्व छे ए आस्रव तत्व ती जुधू छे ए बन्ने ने एक रूप करी दे एक रूप मानी ले ये तो आट तत्व तहीजाए नव तत्व रहे नी तो पछी ना एम नो होए अत्वा तो कोई पन तत्वने जीवणी साथे वेलव ये तो नव तत्व रहताज नथी 9 तत्व छे, तो 9 तत्व तो त्यारज रहे कि जीव ती ये जुदा हो ए। ऐतले आसरव तत्व छे ये जुदूज छे ए औने जीव एक नती, औने आ बदा आसरव छे, मिठ्यात्व, अवुउटि, कसाय, योग, ये बदा आसरव छे प्रत्य debuted छे, एतले ए जीव ने प्रत् पुद्गल द्रव्य नाज छे येना विशे सोचे अने एज येना करता छे चड कर्मना करता छे भेद करीने लएए तो तेर गुन्स्थान जे कया एज बदा येना चड कर्मना करता छे अने एज बदा आस्रवने जीव साथे एक पणु नती अवे परिणामी नी वात लईए तो परिणामी नी दिते विचारी ये तो पुद्गल द्रव्य छे एक खरेखरतो परिणामी छे ये ओ परिणामी नती ये परिणमे छे येनू स्वत्तंत्र पोतानू परिणमन थाये छे इस्वयम ये पोते परिणमे छे एटले पुद्गल इत्रव्यो ये कार्मन रजकनो छे एनुँ स्वभाव छे एटले एनुँ परिणमन थाय चे तो ये जड κα्रम रूपय बंदाय चे एवा सकंद ठाय चे अन्ने पच्छी छुटा पड़े एवनों sources 그때 थावचे एवु परिंदमन थाये छे आनि ये की और ये कोई करावे लेखें उस्वयम्परिंदमी कर्म रूप कया सके पिक जोकोसर omega-मम नत्रफिं गया चाहरे पे नसे संसे अब आवाँ ऑनातागत्री कर्म रूपए बंदाय चे यह कोन बांदे चीं जो यह बंदाय इस वंटिबंधमा आवे इस कटाच चंकापडए तो बीजो बांदी सक fit नहीं केकि एमाнов व्याप व्यापक पड़ानों अभाव चे अने ये बंधाय चे ये वात निश्चीत चे पुद्गल नूँ परिणमन चे परिणामी चे ये ओ परिणामी न थी पुद्गल नूँ परिणमन चे अने पुद्गल द्रव्य पोते कर्म रूपे बंधाय चे अने पुद्गल द्रव्य पो पणुआ नठी और जो ए स्वय प्रिणम तुन ये वी लिते तो बन्दा तू नठी आने जो खरेखर एवू ओय कि न प्रिणम एवा एवो सभाव होए तो विजों पॉजी प्रिणम आवी सके नहीं आपने वाद करी के कोई पन द्रव्यों वो सभाव होए बीजो द्रव्य यहमा कई फिरफार करी ना के यहम बने नी इतले यहने बीजो कुण परिणमा आवे जो पुद्गल द्रव्य परिणम तुझ न थी तो जीव पन यहने के विरीत परिणमा आवे इतले ए पुद्गल द्रव्य पोते परिणमन सभावी चे तो परिणमे चे एतले स्वयम परिणमे चे एतले ए रिते जो यह तो बधाज द्रव्यों चे ए परिणमन सभाव वाला चे यह थी पोत पोताना भावे पोतेज करता थाय चे यहने परिणमे चे आ रिते जड कर्म ज थी विज्या मतमा बिजी मान्यता मा एने अवपरिणामी कई वोई पन ए खरेकर ए अवपरिणामी नती ए पोते कर्म जड कर्म पोते स्वयम बंदाए छे आ रिते एनू करता पणू दर्साया गुछे के जड कर्मनों करता जे बुद्गल द्रव्य पोतेज छे तो आजे आपने यहां सुधी स्वाध्याय राखिये छे करता है कि का देशेशन मोड इस अन एवर्यान के नावी हर्ड आ रिदन छे इंडे उंधारू चे के कोई खास सवाल नों कास नती रहेतो कोई खास अनी बारे सवाल तमने लागतो है तो पूछो अन्य था मानू चुके बद्दाज स्वस्टिकरों नों आपने जारत वाध् तो आपने शुखदाम बोली ने सवाध्याए पूरो करिये पूछ था मानंद सुसान्द जही नेरात रही तद्ध्यान मही परशाती अनंद सुधाम यही परमो पदते वरते जएते , वरती, जयती , जयती , जय जिनेंद्र जय जय बर्भू ! जय जय बर्भू .